हाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत। मैं आपका अपना मेरा harjit फोजी। दोस्तों आज मैं आपसे काफ़ी बातें करने वाला हूं TA आर्मी से संबंधित, जो नेक्स्ट 2024 में काफ़ी भर्तियां आ रही है, काफ़ी यूट्यूब वाले काफ़ी वीडियो डाल रहे हैं, उसके बारे में आपको पूरी जानकारी दे रहा हूं। TA आर्मी के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन अभी आपको मैं दे दूंगा। तो दोस्तों जो मेरे भाई हैं जो बार-बार विश्वास करके वीडियो देख रहे हैं, उनके लिए फाइनली वीडियो होने वाला है और मैं आपको पूरी परफेक्ट तरीके से बता दूंगा दोस्तों कि क्या होता है, क्या करना होता है और कैसे इसमें सेलेक्ट हुआ जाता है। आपकी भी बात सही है, क्योंकि मैं ड्रेस में वीडियो नहीं बनाता, इसलिए आप भी बिलीव नहीं करते कि बंदा फौज में है या नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपका भाई TA आर्मी में है और मैं आपको चैलेंज से कहता हूं, अगर मेरे को आपने अगर फॉलो कर लिया, जैसे मैं आपको बता रहा हूं वैसे फॉलो कर लिया, तो आप भी 100% आर्मी की वर्दी पहन लोगे। सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ, ये कॉन्सेप्ट आप दिमाग से बिल्कुल हटा दीजिए कि मैं मेहनत नहीं करूँगा, मैं दौड़ नहीं करूँगा तो भी मैं एक ही दिन में जाके वहाँ पे पहाड़ खोद दूंगा। कहने का मतलब मुझे कहाँ दौड़ करने की ज़रूरत है, मैं तो ऐसे ही कूदूंगा ग्राउंड में और एक्सीलेंट मार दूंगा। भाई चाहे कितना भी बड़ा धुरंधर हो, चाहे कोई भी भाई हो, चाहे जिसका टाइम 4:40 आ रहा हो, चाहे 5:20 आ रहे हो, देखो कहते हैं ना लक भी काम करता है कभी कभी। तो TA आर्मी में क्या होता है, कभी आपका बीच में नंबर पड़ गया, कभी आगे नंबर पड़ गया, उसके अलावा कहीं बंदा गिर भी जाता है, फिर उठ के फिर बैकअप करना पड़ता है। तो तैयारी वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट मतलब, अ, फैक्टर हो जाता है। दूसरी चीज़, अच्छी तैयारी करो। अच्छी तैयारी करने का 2-3 मैंने सूत्र आपको बताया है। मॉर्निंग में आप 2 किलोमीटर दौड़ो, फास्ट दौड़ो, डेली टाइम निकालो अपना, सुबह नहीं तो शाम को निकाल लो। और कई भाई बोलते हैं सर सुबह टाइम नहीं मिला तो शाम को दौड़ेंगे। अरे भाई जब सुबह शाम दोपहर जब टाइम मिले तब दौड़ो। आप ये सोचो कि मेरे जो कंपटीटर हैं, TA आर्मी की भर्ती जोन वाइज आती है। जैसे मान लो जोन चौथा जोन है, फोर्थ जोन की बात करता हूँ जिसमें मैं हूँ, राजस्थान, केरला, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, दमन और दीव। कई स्टेट के भाई तो मुझे जानते भी हैं, कमेंट भी करते हैं। महाराष्ट्र के भाई जिन्होंने पुणे में भर्ती देख रखी है 101 मराठाली में, वो मुझे जानते हैं। और रेस कोर्स में मैंने 6 बार रेस मारी है, और जिसने 101 TA में रेस मारी है ना, वो भाई कमेंट करके बता देना, मैं कई बार उनसे मिला भी हूँ। दूसरी मैं बात करता हूँ, जिन भाइयों ने कन्नूर केरला में रेस मारी हो, जिन भाइयों ने नागपुर के रेलवे स्टेशन के सामने वाले ग्राउंड में, वो पहाड़ी के पास वाले ग्राउंड में रनिंग मारी हो, वो मुझे कमेंट करके बताना भाई। उसके अलावा जैसे नासिक के उस ग्राउंड में जो 4 फुट का ग्राउंड है उसमें एक्सीलेंट रेस मारी हो तो बात करना। उसके अलावा सिकंदराबाद के, हैदराबाद के जो लाल बाजार तिरुमलगिरी में 125 TA के ग्राउंड में रेस मारी है तो मुझसे बात करना। दोस्तों आपका भाई 200 में से जब कमांडर पूछता था कि फर्स्ट कौन आएगा तो मैं कहता था फर्स्ट मैं आऊँगा, लेकिन मैं नहीं, मेरी मेहनत बोलती थी वो। सुबह 4 बजे पूरे दिन में मैं कम से कम 4 घंटे दौड़ता था, कभी 10 किलोमीटर कभी 5 किलोमीटर, इसलिए रनिंग करनी पड़ेगी। और TA आर्मी की भर्तियाँ फाइनली फिक्स हो गई है, ये आपको मैं बता देता हूँ। अब करना क्या है, आप अच्छी रनिंग करो, अच्छी मेडिकल्स की तैयारी करो। मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इसलिए दे रहा हूँ कि भाई होश के तब की बार अगर भर्ती आए तो आपका सिलेक्शन हो जाए यार। 3-4 चीज़ों का ध्यान रखो।
सबसे पहले टी आर्मी की देख रही हो, अच्छी बात है। उसके अलावा आप फ्री जॉब अलर्ट पे जाके चेक करते रहो कि यार कोई आर्मी से रिलेटेड कोई भर्ती तो नहीं निकली है। जैसे कई बार क्या होता है, गोला बारूद डिपो की भर्ती निकलती है, सेना में कई डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिसकी ऑफलाइन भर्तियां ही निकलती है, ऑनलाइन अब आने लग गई है, पहले तो बिल्कुल भी नहीं आती थी। जैसे मैं बताता हूँ, एएससी की आती है, आर्मी में सिविलियन की आती है, आर्मी में पोर्टर की भर्ती आती है, आर्मी में सेना डाकघर में भर्ती आती है, आर्मी में छप्पन एपीओ में भर्ती आती है, आर्मी में गोला बारूद डिपो में भर्ती आती है। तो ये काफ़ी वैकेंसी ऑफलाइन आती है और इसमें साठ सत्तर वैकेंसी होती है, तो गुपचुप के लोग फॉर्म भर देते हैं, कई लोगों को तो पता तक नहीं चलता यार। तो अब एक्चुअली करना क्या है, उन सब फॉर्म को भरते रहो, क्योंकि वो भी आर्मी की नौकरी है, वहाँ भी सारी सुविधा वही मिलनी है और वहाँ भी वही मिलनी है। अब आर्मी के लिए टी आर्मी की वेबसाइट पे आप किसी के चक्कर में मत पड़ो, T army territorial army open rally भर्ती 2024-25 वहाँ आपको पूरा डिटेल से दिखा देगा गूगल्स पर। गूगल के फ्री जॉब अलर्ट पे जो new अपडेट वैकेंसी का है वो आपको मिल जाएगा। और मुझे फॉलो कर सकते हो क्योंकि मैं कोई अच्छी वैकेंसी आती है तो मैं आपको बताता रहता हूँ। अब भाइयों ये सब क्लियर होने के बाद के अंदर अब इन दोनों चीज़ों में ट्राई करते रहो। अपना पढ़ाई के लिए मैं आपको बता देता हूँ, राम सिंह की आप गाइड पढ़ लो जो आती है जनरल ड्यूटी, और जो क्लर्क के लिए वो क्लर्क की, और जो टेक्नीशियल के लिए वो टेक्नीशियल की पढ़ सकते हैं। उसके अलावा अपना पोर्टफोलियो तैयार रखो, अपने डॉक्यूमेंट टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, अगर टेंथ पास वाले हैं तो टेंथ के रख लो। उसके अलावा अपने बारह passport size photo, caste certificate, domicile, उसके अलावा अनमेरिड सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट ये बना के तैयार रखो। जब भी भर्ती आई कूद गए ग्राउंड में। ये क्या होगा, इस टाइप से आप क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्रिपेयर रहोगे तो भर्ती आएगी तो आप तुरंत ग्राउंड में कूद जाओगे। तो इन चार पांच चीज़ों को स्पेशली ध्यान में रखना है और सारी वैकेंसीज की तैयारी करते हो। और मैं पढ़ाई के लिए आपको बता देता हूँ, आर्मी में सौ नंबर का फिजिकल होता है, साठ नंबर की दौड़ होती है, जो एक्सीलेंट मारता है उसको साठ नंबर मिलते हैं, और जो गुड में आता है मतलब जो थोड़ा बाद में आता है उसको अड़तालीस नंबर दिए जाते हैं। दस वहाँ पे पुशअप चीन अप मरवाई जाती है, और चीन अप के दस के चालीस नंबर हैं, और नौ के हैं सैंतीस नंबर, और आठ के हैं छत्तीस नंबर, और सात के हैं तैंतीस नंबर, छः वाला फेल होता है। इस चीज़ का ध्यान रखना। तो वो सौ नंबर ग्राउंड में मारने की कोशिश करना भाइयों। उसके अलावा मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, सौ नंबर का होता है पेपर, उसमें से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं आपके जीके के, और बीस क्वेश्चन आते हैं साइंस के, पैंतीस और पंद्रह क्वेश्चन आते हैं गणित के। इसमें से टोटल आपने अगर पैंतीस क्वेश्चन सही कर दिए, सौ नंबर आपके वहाँ ग्राउंड में है, टोटल नंबर हो गए एक सौ सत्तर। एक सौ सत्तर नंबर में आपको कोई भी नहीं पछाड़ पाएगा, एक सौ सत्तर नंबर मेरिट में नंबर आएगा ही आएगा। तो जो भी भाई हैं जिन्होंने बरेली में, दिल्ली में, जो जिन भाइयों ने कर्नाटका, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दमन दीव, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, राजस्थान, ये सब जिन भाइयों ने मेरे साथ भर्ती देख रखी है, कमेंट करना। दोस्तों आशा है आपका भी सिलेक्शन होगा। इसी आशा के साथ जय हिंद, जय भारत।